हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। फिर से एक बार स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में career bhai में। तो दोस्तों आपने यहाँ पर टाइटल तो पढ़ ही लिया होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है जिसके अंदर हम जानने वाले हैं कि एक ias Officer की duties क्या होती हैं, क्या क्या duties का उनको निर्वहन करना होता है, सब कुछ हम डिटेल से जानेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही नए नए वीडियोस सबसे पहले देख सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, जिस भी एरिया के लिए उनको डेजिग्नेट किया गया है उस पोस्ट पर, तो उस एरिया का पूरा रेवेन्यू इकट्ठा करना और रेवेन्यू मैटर्स में एज अ कोर्ट के तौर पर काम करना, ये इनका पहला काम होता है। और इसके अंदर वो सारी चीज़ें चेक करते हैं कि सभी रेवेन्यू जो दे रहे हैं वो सही दे रहे हैं या नहीं, कितना रेवेन्यू आया है, इसके अंदर कोई डिफ़ॉल्टर्स तो नहीं है। तो अगर ऐसा है तो उनको जो है वो कानूनी कार्रवाई उनके ऊपर की जाती है और वो खुद ही वहाँ पर एज अ कोर्ट काम करते हैं, उनके पास वो अथॉरिटी भी होती है। इसके अलावा लॉ एंड ऑर्डर को बना करके रखना, यानी कि कानून व्यवस्था को ठीक तरीके से बना करके रखना, तो उनके क्षेत्र में कुछ अगर आ, माफिया राज चल रहा है, कुछ गुंडागर्दी चल रही है, कुछ इलीगल एक्टिविटी चल रही है, तो उसके लिए उनकी भी जवाबदेही होती है। तो उसके ऊपर जो है वो होल्ड बना करके रखना, उनके एरिया में कम से कम इलीगल एक्टिविटी हो इसकी तरफ ध्यान देना, और अगर कहीं पर फ्रॉड हो रहे हैं, कुछ इलीगल एक्टिविटी हो रही है, तो वहाँ पर छापेमारी करके मौका वारदात पर उन लोगों को अगर मिल सके तो रंगे हाथ पकड़ना, सबूत इकट्ठा करना, ये भी इनका काम होता है, जिससे कि कानून व्यवस्था जो है वो बनाई जा सके वहाँ पर। और इसके अलावा बाकी जो शांति है वो भी उनको मेंटेन करनी होती है अपने इलाके में। तो कहीं भी दंगा होना या कुछ लोग हुड़दंग मचा रहे हैं तो ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, तो इसकी तरफ इनको ध्यान देना होता है। हालांकि बेसिकली जो है वो पुलिस ही काम करती है वहाँ पर, लेकिन उनकी हम कह सकते हैं कि हायर अथॉरिटी ये ias ऑफिसर्स होते हैं। इसके अलावा एग्जीक्यूटिव मैजिस्ट्रेट के तौर पर भी ये लोग जो है वो कई बार काम करते हैं, ये भी इनके ड्यूटीज़ के अंदर आता है। जैसा कि मैंने पहले कहा कि रेवेन्यू मैटर्स को तो एज अ कोर्ट यही देखते हैं, तो इसकी वजह से एज अ मैजिस्ट्रेट भी यही लोग काम करते हैं एग्जीक्यूटिव मैजिस्ट्रेट के तौर पर। इसके अलावा चीफ डेवलपमेंट ऑफिसर के तौर पर भी वहाँ पर उनको काम करना पड़ता है। तो जनरली ias ऑफिसर्स को जो है वो एक पूरा का पूरा डिस्ट्रिक्ट दिया जाता है, तो वो पूरा डिस्ट्रिक्ट का चार्ज उनके पास होता है, तो वहाँ पर एज अ डेवलपमेंट ऑफिसर के तौर पर भी उनको काम देखना होता है। तो अलग अलग जगहों पर जाकर के ये लोग निरीक्षण भी करते हैं, कुछ नया रोड बन रहा है तो वो किस क्वालिटी का बन रहा है, सब कुछ ठीक चल रहा है या नहीं, कहीं आ, सरकार को जो है वो फंसा करके कुछ लो ग्रेड का काम करके पैसे ऐंठने की कोशिश तो नहीं की जा रही है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो ये लोग इंश्योर करते हैं, क्योंकि as a chief development officer के तौर पर इन लोगों का काम होता है। तो अलग अलग जहाँ पर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं सरकारी, तो वहाँ पर जाकर के भी ये लोग जो है वो निरीक्षण वगैरह करते हैं और अगर उनको कुछ वहाँ पर फिशी लगता है, कुछ प्रॉब्लम लगता है, तो उसके बारे में जवाबदेही भी तय करते हैं, उनसे स्पष्टीकरण मांगते हैं कि भाई ऐसा क्यों है, और अगर उसमें कुछ गड़बड़ी दिखे तो उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई भी करते हैं। इसके अलावा स्टेट गवर्नमेंट की और सेंट्रल गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं उनका इम्प्लीमेंटेशन बिल्कुल सही सही से करना, ये भी इनका काम होता है। तो कई सारी स्टेट्स होती हैं जिनकी खुद की कुछ पॉलिसीज़ होती हैं, जैसे कि कुछ कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर शराब पूरी तरीके से मना है, यानी कि वो ड्राई स्टेट्स हैं जैसे कि गुजरात, या कहीं और भी स्टेट्स हैं जिनके कुछ डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर जो है वो शराब पूरी तरीके से बैंड है। तो इस तरीके के जो पॉलिसीज़ हैं उनका पूरी तरीके से इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है या नहीं। अभी जो मैंने कहा कि एग्जांपल ले ले शराब का, तो अगर शराब बैन है तो कहीं शराब की तस्करी तो नहीं हो रही है, कहीं चोरी छुपे शराब बेची जा रही है, बनाई जा रही है, या चोरी छुपे लोग खरीद रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल उसके ऊपर रोक लगानी चाहिए। और ये पॉलिसीज़ हैं, गाइडलाइंस हैं, तो उनका जो है वो पूरी तरीके से जो है वो इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है या नहीं, ये देखना इनका काम होता है। इसके अलावा अलग अलग जगहों पर जाकर के छापेमारी करना ये भी इनके एक तरीके से काम में ही आता है, क्योंकि यही एक तरीके से वो किसी भी चीज़ को जो है वो रंगे हाथों पकड़ सकते हैं, किसी आदमी को, या कोई इलीगल चीज़ हो रही है तो वहीं पर वो उसको पकड़ सकते हैं। तो इसकी वजह से अचानक जा कर के ये लोग जो हैं वो छापा मारते हैं, वहाँ पर कुछ इलीगल एक्टिविटी हो तो नहीं रही है, या कुछ वहाँ पर अगर काम हो रहे हैं तो उनके अंदर कुछ घोटाला तो नहीं हो रहा है, गड़बड़ी तो नहीं हो रही है, ये भी ये लोग जा कर के देखते हैं, जिससे कि उनको वहाँ पर एक्चुअल सबूत भी मिलते हैं कि क्या असल में हो रहा है। इसके अलावा दोस्तों हर एक डिस्ट्रिक्ट के पास जो है या हर एक स्टेट के पास पब्लिक फंड्स आते हैं, जिससे कि लोगों के कल्याण के लिए काम किए जाते हैं। तो वो जो पब्लिक एक्सपेंडिचर है वो किस तरीके से हो रहा है, वो पूरी तरीके से लॉफुल हो रहा है या उसके अंदर कुछ घपला हो रहा है, उसके अंदर कुछ पैसा खाया जा रहा है, इसके ऊपर भी I A S officers जो है वो नज़र रखते हैं कि ये पूरा ट्रांजैक्शन कैसे हो रहा है, ये जो पैसे खर्च किए जा रहे हैं वो किस लिए खर्च किए जा रहे हैं। उनके टेंडर्स वगैरह भी ये लोग चेक करते हैं कि कितने का टेंडर निकला था, यहाँ से पैसे कितने गए हुए हैं और उसमें से खर्चे कितने हुए हैं, क्या उसमें से कुछ वापस आया है क्या, अभी कितने पैसे बचे हुए हैं पब्लिक फंड्स में। तो ये सारी चीज़ों के ऊपर निगरानी भी ये लोग रखते हैं। इसके अलावा जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ वगैरह बनती हैं तो इसके अंदर secretary, deputy secretary, chief secretary के तौर पर ये लोग जो हैं वो वहाँ पर अपना योगदान भी देते हैं और उन सारे पॉलिसीज़ को जो है वो एक फाइनल शेप देते हैं।
तो कोई भी पॉलिसी बनाई जाती है तो उसके अंदर के लूप होल्स क्या हैं क्या नहीं है, ये सब कुछ स्टडी करना पड़ता है। ये लोग जो है वो एक्चुअल उस क्षेत्र में काम कर रहे हैं, तो इनके जो भी कोई इनपुट्स हैं उनको भी विचार में लिया जाता है, उनका जो कहना है वो भी वहाँ पर कंसिडर किया जाता है और उसके हिसाब से यहाँ पर पॉलिसीज़ जो है वो बनाई जाती है। तो साथ ही साथ जब ये पॉलिसीज़ बनती है उसके बाद इनका और एक काम शुरू हो जाता है कि उस पॉलिसी का फ्रेमिंग और उस पॉलिसी को ठीक तरीके से इम्प्लीमेंट करना, ये भी डे टू डे गवर्नमेंट के जो अफेयर्स होते हैं उनमें ये लोग इंश्योर करते हैं कि सारी पॉलिसीज़ को ठीक तरीके से इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। तो दोस्तों ये सारी duties होती हैं एक ias officer की, जो उनको एक आईएएस के ओहदे पर बैठने के बाद उसका निर्वहन करना होता है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।